नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने यूट्यूब चैनल PS Tricky Classes में स्वागत है। दोस्तों अभी का ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, खुशखबरी निकल के आ रही है। फाइनली आपको वीडियो लेके आ गए हैं Bihar Civil Court पर। दो दिन बाद वीडियो लेके आए हैं। उस दिन हम आपको एक वीडियो बना के दे दिए थे जिसमें बताए थे आज पटना आए हैं फिर बात करने के लिए। तो दोस्तों फाइनली बात करके आ गए हैं जो किस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है वे सभी स्टूडेंट के लिए जो Bihar Civil Court का फॉर्म भरे हैं, परीक्षा तिथि का इंतजार कर रहे हैं, एडमिट कार्ड डाउनलोड होने का इंतजार कर रहे हैं, तो वे सभी स्टूडेंट के लिए यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए बिना समय गवाए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और क्या जानकारी लेके आए हैं Bihar Civil Court exam को रिगार्डिंग इस वीडियो में बता रहे हैं। और आप लोग के द्वारा बार बार कमेंट किया जा रहा था तो उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए देख लीजिए, Bihar Civil Court परीक्षा 2023 एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड कब आएगा, परीक्षा कमेटी का बड़ा फैसला, 30 अप्रैल के बाद होगी परीक्षा, परीक्षा का सेंटर कहाँ पड़ेगा, फॉर्म कलेक्शन का डेट कब आएगा, जानिए पूरी जानकारी। तो दोस्तों पूरी जानकारी इस वीडियो में बताने वाले, जितना भी आप लोग को सवाल किए हैं, जितना भी आप लोग का प्रश्न है, सारे के सारे आंसर इस वीडियो में बताने वाले हैं। दो दिन लेट वीडियो क्यों लाए उसका भी कारण हम आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, आप लोग वीडियो में बने रहिए। दोस्तों पहली बार बात करते हैं, हम लोग गए थे आज से दो दिन पहले, हम आपको एक वीडियो बनाए थे जिसमें बताए थे हम पटना आए हुए हैं। जिस दिन बात हम किए थे तो एक वीडियो हम आपको दे दिए, थोड़ा बातचीत हो पाई थी। उसके बाद कॉल रिकॉर्डिंग की बात करते हैं, दो बजे समय दिया गया था, दो बजे गए तो बोले जो है ना अभी सर निकल गए हैं, अभी बातचीत नहीं हो पाएगी। तो कॉल, कॉल पे बात कर रहे थे, फ़ोन से बात कर रहे थे, तो होता क्या था, जो मेरे फ़ोन में है जैसे ही कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते तो वह बोल के स्टार्ट होता है, बोलता है। आपको भी अगर आपके पास भी फ़ोन होगा, हर चीज़ होगा, देखिएगा वैसे कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं होता है। मेरा ओप्पो का फ़ोन है तो बोल के ही स्टार्ट, जैसे ही बोल बोलता था कि उधर से सर काट देते थे फ़ोन, दो बार तीन बार ऐसा ही हुआ। लास्ट में बोले नहीं बात नहीं करेंगे, आप कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं, तो बोले सर सॉरी सर नहीं करेंगे कॉल रिकॉर्डिंग। दो बार तीन बार ऐसा हुआ। जैसे ही इधर से कॉल रिकॉर्डिंग हम स्टार्ट करते थे उधर आवाज़ उनको चल जाता था, बोलता था, उसके बाद कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो, होती थी। वह जानकारी हमको यही दिए हैं, जो पटना हाईकोर्ट का पहले एग्जाम होगा आपको भी पता है, और उसका एग्जाम डेट आ चुकी है जो कि 30 अप्रैल की एग्जाम होगी, उसका डेट कंफर्म था उसी के रिगार्डिंग, इसलिए। और आपको भी पता है जो Bihar Civil Court का क्वेश्चन तैयार हो चुकी है, क्वेश्चन फाइनली तैयार हो चुकी है, अप्रैल में ही आपको एग्जाम लिया जाएगा, परेशान नहीं होना है। 30 अप्रैल में उसका एग्जाम है, तो हो सकता है अगर अप्रैल में नहीं होगा, पटना हाईकोर्ट का आपको एग्जाम है 30 अप्रैल का, तो मई के फर्स्ट वीक में हर हाल में आपका एग्जाम हो जाएगा, उसमें कहीं से कोई दोमत नहीं है। जो, जो बता दिए डेट, जो स-, जो बताया गया है, जो हम आपको वहाँ से सुन के आए हैं, जो हमको जानकारी मिली है, उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं। जो 30 अप्रैल के पटना हाईकोर्ट का एग्जाम है, उसके बाद बिहार सिविल कोर्ट का एग्जाम आपको मई के फर्स्ट वीक में हो जाएगा, उसमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, उससे पहले भी हो सकती है, तो ऐसा ही बताए, उससे पहले भी हो सकती है। तो दोस्तों क्वेश्चन तैयार है, कमेटी के द्वारा अभी सेंटर चूज हो रही है, सेंटर बनाया जा रहा है, उसके बाद फाइनल आपको लेटर जारी कर दिया जाएगा। तो दो दिन वीडियो इसलिए नहीं चला है, जो पूरा कंफर्म करने के बाद उसके बाद आज वीडियो बना रहे हैं, ताकि आप लोग को सही और सटीक जानकारी दे पाए। तो आप लोग तैयारी में लग जाइए। और दोस्तों कलेक्शन का डेट बहुत सारा स्टूडेंट कह रहा था फॉर्म कलेक्शन का डेट कब देगा, तो दोस्तों 20 अप्रैल के बाद आपको मिलेगा फॉर्म कलेक्शन का डेट, जो स्पष्ट रूप से हम आपको बताते हैं अप्रैल में जो है 20 अप्रैल के बाद ही मिलेगा कलेक्शन का डेट। और आपको अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपको सेंटर पता चल जाएगा जो कहाँ होगा, और अप्रैल के फर्स्ट वीक में ही आपको सेंटर पता चल जाएगा यहाँ या सेंटर पर आ। और अप्रैल में आपको अप्रैल के थर्ड सप्ताह में 20 के बाद आपको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। ध्यान से सुनिए, 20 के बाद ही आपको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। तो अप्रैल के लास्ट वीक में ही एग्जाम होगी या मई के फर्स्ट सप्ताह में आपका बिहार सिविल कोर्ट का एग्जाम होगा, इसलिए परेशान नहीं होना है, बार बार कर रहे हैं। फिर आप लोग कमेंट कीजिएगा सर सही और सटीक जानकारी नहीं दे रहे। तो दोस्तों आप लोग को कैसे प्रमाणित करें जो सही और सटीक जानकारी नहीं देते हैं। दूसरा भी आप जो है चैनल अगर देखते होंगे तो देख लीजिएगा, वो आपको बताते होंगे अप्रैल में ही एग्जाम होगा। दोस्तों अप्रैल में एग्जाम कम चांस है, क्योंकि जैसे हम बात किए पदाधिकारी से बातचीत किए हर चीज़ किए हैं, तो बताए हैं जो 30 अप्रैल का पटना हाईकोर्ट का एग्जाम है उसके बाद ही एग्जाम हो पाएगा। तो मई के फर्स्ट सप्ताह में आपको बिहार सिविल कोर्ट का एग्जाम होगा। दोस्तों डेट निर्धारित हो गई है, अगर आप तैयारी नहीं करते हैं इस बार सिलेक्शन अगर आपको चाहिए तो दिन रात मेहनत कीजिए, और प्रकाशन बहुत सारा जो है मार्केट में उपलब्ध है, उसके बाद आप तैयारी में लग जाइए। और हम आपको ये भी बता दिए हैं, देख लीजिए 30 अप्रैल के बाद ही होगी परीक्षा। कमेटी का गठन बड़ा फैसला लिया गया है जो कि सेंटर चूज अभी कर रही है, क्वेश्चन आपको बन के तैयार हो गया है। पिछले, पिछले आप करंट अफेयर्स अगर आप देखना चाहते हैं तो पीछे 6 मंथ पहले वाला करंट अफेयर्स देखिए, ये जनवरी फरवरी मार्च वाला आपको करंट अफेयर्स नहीं पूछेगा, 2023 वाला, 2022 वाला आप देखिए, जून के बाद 2022 वाला आप करंट अफेयर्स देखिए। और एक हम सिलेबस के वीडियो बना देंगे, सटीक हम वीडियो बना देंगे कैसे आप तैयारी कर पाइएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में जो जानकारी देने वाले थे वो हम आपको दे चुके हैं। परीक्षा बहुत सारा स्टूडेंट ये भी कह रहा था सर परीक्षा ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। दोस्तों परीक्षा ऑफलाइन होगी, ध्यान से देखिए, परीक्षा आपको ऑफलाइन होगी। सारा जानकारी इसमें हमको आपको बता चुके हैं। जो कॉल रिकॉर्डिंग क्यों नहीं लगा है, क्योंकि कॉल रिकॉर्डिंग करते थे पहले हम आपको बता दिए, उधर पता चल जाता था सर चार पाँच बार फ़ोन काट दिए। उसके बाद उस दिन पटने में रहे, उसके कल हो के फिर मिले उनसे, बातचीत किए, हर चीज़ बताए वो जो ऐसे ऐसे बात है जो आपको क्वेश्चन तैयार हो चुकी है, अभी से कमेटी सेंटर चूज कर रही है, उसमें लगी हुई है। और 30 अप्रैल का पटना हाईकोर्ट का एग्जाम है, उसके बाद अप्रैल के फर्स्ट सप्ताह में बिहार सिविल कोर्ट का एग्जाम होगा और कलेक्शन का डेट आपको 20 अप्रैल के बाद आएगी। तो दोस्तों सारी जानकारी इसमें बता दी है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन कर लीजिए, ऐसे ही सटीक और सही जानकारी पाने के लिए, और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आशा करते हैं आपका जितना भी प्रश्न था बिहार सिविल कोर्ट एग्जाम के रिगार्डिंग सारे प्रश्न के आंसर अब इस वीडियो में आपको मिल गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो बेहिचक कॉमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you.